नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में श्री हरि विष्णु जरूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे आंवला नवमी से जुड़ी हुई, अक्षय नवमी से जुड़ी हुई बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें। पूजा कैसे करें, कौन कौन सी चीज़ें हमें चढ़ानी चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें बहुत अधिक विशेष महत्व रखती है, एक चीज़ उस दिन ज़रूर दान करें। और वहाँ हमें अक्षय नवमी के दिन आंवले के पेड़ के नीचे कौन कौन से महत्वपूर्ण कार्य करने चाहिए जिससे हमें दान का कई गुना लाभ मिलता है। अक्षय नवमी इस साल 2022 में कब पड़ा है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, इसी प्रकार के तमाम ऐसे महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं सभी महत्वपूर्ण बातें आंवला नवमी से जुड़ी हुई। ठीक है, तो सबसे पहले आपको बता दूं कि 2022 में आंवला नवमी अक्षय नवमी का त्यौहार पर्व 2 नवंबर को पड़ रहा है। दिन क्या है, बुधवार। ठीक है, ऐसे 1 नवंबर से ही रात्रि से शुरू हो जा रही है नवमी तिथि, लेकिन 2 नवंबर को उदया तिथि में हम अक्षय नवमी का व्रत मनाएंगे, पर्व मनाएंगे। ठीक है, उस दिन क्या क्या नियम है, क्या क्या हमें करनी है, सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूंगी। एक चीज़ का दान उस दिन अवश्य करिएगा। तो सबसे पहले नियम है कि अक्षय नवमी के दिन हमें नियम है कि aavle ped ki puja करनी चाहिए। तो आप सबसे पहले सुबह सवेरे अगर आप कार्तिक स्नान कर रहे हैं, तुलसी पूजन कर रहे हैं, आप पूरे कार्तिक अगर पूजा नहीं किए हैं तो ऐसा माना जाता है ना कि देवउठनी एकादशी के दिन अगर आप पूजा कर लें, तुलसी माता का 365 दीपक जला लें, अक्षय नवमी का व्रत कर लें, मतलब कार्तिक तो महीना ही विष्णु भगवान को बहुत अधिक प्रिय है। और जो आंवला का पेड़ है ना, और विष्णु भगवान और माता का लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, माता लक्ष्मी का। तो इसलिए बहुत अधिक मतलब ये शुभ और पावन और पवित्र महीना है। तो अगर आप पूरे कार्तिक स्नान नहीं किए हैं, केवल ये सब कार्य कर लेते हैं, एकादशी का व्रत कर लेते हैं, तुलसी माता का विवाह कर लेते हैं, आंवला नवमी का व्रत पूजा पाठ कर लेते हैं, दान उपदान कर देते हैं, तो आप तो मान लीजिए कि मतलब इतने सारे फल और पुण्य फल आपके झोली में आ जाएंगे ना कि आपको विश्वास नहीं होगा। ऐसे ये महीना बहुत ही पवित्र महीना माना जाता है कार्तिक का। तो सबसे पहले आपको स्नान ध्यान करके साफ सुथरा वस्त्र पहन के, जो कि सभी को मालूम है, बताने की ज़रूरत नहीं है। घर में झाड़ू पोछा अगर करती हैं तो पहले घर द्वार साफ कर लेनी चाहिए। घर को बासी छोड़कर कहीं पूजा नहीं करनी चाहिए। घर द्वार साफ करके खुद को साफ सुथरा करके एक साफ ड्रेस पहन, मतलब वस्त्र धारण कर लीजिए और उसके बाद आपको सूर्यदेव को जल दे लीजिए। सूर्यदेव दिख रहे हैं फिर तो भी, नहीं दिख रहे हैं तो भी हम प्रत्यक्ष रूप में सूर्यदेव की पूजा करते हैं, आप लोग को मालूम ही है, तो आप जल दे दीजिए।
उसके बाद आप जो है आंवले के वृक्ष की भी पूजा कर सकते हैं, अगर आपके पास, आपके आस-पास है तब। ऐसे लोग गमले में भी लगा कर रखते हैं क्योंकि आंवले की ही उस दिन पूजा किया जाता है। तो आप पूजा में जल, गंगा जल मिश्रित भी जल डाल सकते हैं, थोड़ा सा दूध डाल के भी जल दे सकते हैं और जाकर आपको जल देनी चाहिए जड़ में। फला हुआ आंवला का अगर वृक्ष हो, पेड़ हो तो और भी अच्छा है, लेकिन मान लीजिए अगर नहीं मिलता, आप छोटा सा पौधा अपने घर में लगाए हैं गमले में तो उसकी भी पूजा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि फला हुआ ज़्यादा बेहतर है, सभी लोग को मिलना मुश्किल है, हर जगह नहीं मिल पाएगा पुराना पेड़, ठीक है। तो आप जो है जल दे लीजिएगा। जल देने के बाद क्या करना है, पांच परिक्रमा लगाया जाता है, पांच या सात, तो पांच या सात परिक्रमा लगा लीजिए। आप रक्षा सूत्र के साथ भी लगा सकते हैं या कच्चा धागा से परिक्रमा लगानी चाहिए, तो आप पाँच या सात बार लगा लीजिए। उसके बाद क्या करनी है आपको कि वहीं पर भोजन बनाया जाता है। अगर आपसे पार लगता है वहाँ चूल्हा वगैरह बनाकर ईंटे से जोड़ के, और हम लोग अपने ज़माने में बच्चे थे तो वहीं बनाया जाता था, खाया जाता था। और हम लोग ब्राह्मण हैं तो हमें बहुत सारे लोग खिलाते थे, छोटे-छोटे बच्चों को ब्राह्मण को खिलाया जाता है। मान लीजिए कि आपको बच्चे मिल जाए ब्राह्मण देवता के तो उनके बच्चों को भी खिला सकते हैं। अगर नहीं मिलते हैं तो अगर ब्राह्मण देवता ही खुद मिल जाए, ब्राह्मण देव मिल जाए तो और भी अच्छी बात है, तो आप खिला सकते हैं। अगर मान लीजिए आप वहाँ भोजन नहीं बना रही हैं तो आपको क्या करनी है कि आप जो छठ पूजा का ठेकुआ होता है ना, जिनके यहाँ छठ पूजा हुआ है उनके लिए बता दूँ, ठेकुआ भी आप ले जाकर वहाँ पर प्रसाद के रूप में सब परिवार आप लोग खा सकते हैं। तो मान लीजिए आप लोग कई लोग हैं जो छठ पूजा नहीं करते हैं तो वो ठेकुआ कहाँ से लेंगे, तो आप मीठा लड्डू, कोई भी चीज़ आंवले वृक्ष के नीचे आप लोग खाइएगा, नमकीन से शुरुआत मत कीजिएगा। सब परिवार जाकर वहाँ पर स्वास्थ्य के लिए और शुभ, सुख शांति के लिए, शुभता बनाए रखने के लिए आंवले वृक्ष के नीचे भोजन ग्रहण करना बहुत अधिक शुभ माना जाता है, ठीक है। पूरी बात अच्छे से आप लोग समझ लीजिएगा। तो आप क्या कीजिएगा, मिठाई या लड्डू का पैकेट ले लीजिए, वही चढ़ा दीजिएगा और फिर आप सभी आदमी आपस में मिलजुल कर खा लीजिएगा, ठीक है। हम लोग तो aavle ped के नीचे अपना ठेकुआ लेकर ही चले जाते हैं, वहीं खा लेते हैं और हमारा जो है अक्षय नवमी का पर्व हम लोग मना लेते हैं। अगर वैसी सुविधा है, अच्छे जगह पे है तो फिर आप भोजन वहाँ पर बना भी सकते हैं, हर चीज़ ले जाकर जो एकत्रित करके। लेकिन सभी लोग से पार नहीं लगता, पहले लोग करते थे, अभी बहुत कम लोग करते हैं। तो ये हो गया। और हमें उस दिन दान क्या-क्या करनी है तो चलिए वो भी बता देती हूँ। तो देखिए आप जो है ना ब्राह्मण के लिए मतलब एक धोती कुर्ता सूट का कपड़ा हो, मतलब जो ही शर्ट पैंट का कपड़ा हो, और उनके वाइफ के लिए मतलब ब्राह्मणी के लिए भी आप साड़ी वगैरह का दान कर सकते हैं। अक्षय नवमी का दान ऐसा माना जाता है, महादान इसको माना जाता है। जो उस दिन आप दान करते हैं वो कई दानों के मतलब कई गुना लाभ हमें उससे मिलता है हर दिन के दान के अपेक्षा। तो आप जो है इस प्रकार से दान कर सकते हैं। अगर भोजन नहीं करा रहे हैं तो आप सीधा भी दे सकते हैं, उसकी जगह पर सीधा दे सकते हैं। और एक ब्राह्मण का दे सक मतलब आप चाहे तो दे सकते हैं, दो ब्राह्मण का, पांच ब्राह्मण का, आपकी मर्जी है। सीधा भी नहीं है तो आप सभी ब्राह्मण का भोजन का पैसा जोड़कर पैसा भी दान कर सकते हैं, ठीक है। अक्षय नवमी के दिन पक्का दान किया जाता है। और जो मेन दान जिसको कहा जाता है अक्षय नवमी पर अधिकतर लोग करते हैं, जो बड़े बुजुर्ग होंगे उनको मालूम होगा। आप अपने घर में पक्का पूछ लीजिएगा एक बार, फिर आप लोग को मतलब पता चलेगा कि ये सच बात है कि नहीं। तो देखिए अक्षय नवमी के दिन, आंवला के दिन किस चीज़ का दान का बहुत अधिक महत्व है, ये सब चीज़ें तो हमें दान करनी ही है। साथ में भतुआ, जिससे हम भतुआ का मुरब्बा खाते हैं, मैं फोटो देखिए डाल दी हूँ स्क्रीन पे, आप लोग चेकआउट कर ले। यही भतुआ है, इसी का दान उस दिन किया जाता है। पका हुआ भतुआ, कच्चा नहीं, जिसकी सब्जी बनाते वो नहीं, जो मुरब्बा के लिए पक जाता है ना, वही भतुआ का दान करते हैं। और भतुआ के अंदर जो है ना सोना डालकर दान किया जाता है। मतलब बहुत अधिक सोना मैं आपको नहीं बोलूँगी, लेकिन एक नाक का जो नोज पिन होता है ना, वो भी उसके अंदर आप छोटा सा कट लगा के अंदर डाल के उसमें चुभा के और फिर उसी प्रकार से लाल कपड़े में या पीले कपड़े में लपेट कर भतुआ का दान किया जाता है अक्षय नवमी के दिन। आप ज़रूर एक बार करके देखिएगा, जो ही बड़े बुजुर्ग हैं उनको ज़रूर करनी चाहिए। धरती पर कहीं कुछ नहीं है, जो दान करेंगे वही हमारा है, जो इस धरती से हम दान करके जाएंगे वही हमारा है, कुछ लेकर नहीं जाना है हमें, ठीक है। तो जो शुभ दिन बने हुए दान के लिए उस दिन पक्का अपने घर के बड़े बुजुर्गों से आपको करवानी चाहिए। भतुआ आपको बाजार में मिल जाएगा। अगर नोज पिन नहीं देना चाहते, देखिए सोना चांदी अभी बहुत महंगा है, बोलना भी जैसे आप लोग को लगेगा कि ऐसे कैसे करेंगे, तो देखिए मार्केट में ना, बाजार में एक पंच रत्न आता है जिसमें पांच रत्न होते हैं, सोना चांदी तांबा, मतलब हर प्रकार के धातु उसमें छोटे छोटे तार जैसे होते हैं। तो अगर आपके पास नोज पिन भी नहीं है तो पंच रत्न भी आप जो है भतुआ के अंदर थोड़ा सा कट लगा के और उसमें डाल के और आप जो है लाल कपड़े में लपेट कर उस दिन दान कर सकते हैं। अति उत्तम माना जाता है भतुआ का दान, ठीक है। अक्षय नवमी आंवला नवमी के दिन, और आंवला नवमी के दिन हम आंवले की पूजा करते हैं। आंवला जो है हम दान भी करते हैं, सोना के स्वर्ण के समान उस दिन आंवला का दान माना जाता है। तो आप पांच आंवला भी, सात आंवला, ग्यारह आंवला, क्योंकि उस दिन आंवला जो है महंगा हो जाता है मार्केट में, जितना प्रतिदिन जैसे आपको सस्ता मिलेगा ना वैसे नहीं मिलता है। अक्षय नवमी के दिन अधिकतर लोग खरीदते हैं, पहले से ही खरीद कर रख लेते हैं।
और आंवले का दान करते हैं, आंवले से पूजा भी करते हैं, भगवान को चढ़ाते हैं, तो इसी प्रकार से आपको करनी है, ठीक है। सारी बातें समझ में आ गई। पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, तो सुबह से लेकर दोपहर तक है, लेकिन ऐसे मैं टाइमिंग जो है स्क्रीन पे लगा दूंगी, आप लोग चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई। तो अक्षय नवमी 2 नवंबर को पड़ा है, फिर देखिए एक बार आपको याद दिला दे रही हूँ। और कभी भी वहाँ जब आप लोग खाइए तो मीठा ही खाइएगा, ठीक है। नम नमकीन खा खा सकते हैं, मना नहीं करूँ, लेकिन मीठा से ही शुरुआत कीजिएगा और पूजा पाठ करके प्रणाम करके आप आ सकते हैं। आंवले के पेड़ को देखिए बच्चे वगैरह तोड़े ना, क्षति मत पहुंचाइएगा। बाकी दिन आप करें ना करें, लेकिन अक्षय नवमी के दिन, आंवला नवमी के दिन जो पेड़ है उसको क्षति नहीं पहुंचाते, किसी प्रकार का हानि ना पहुंचाए, ठीक है। तो सारी बातें अक्षय नवमी से जुड़ी हुई आप लोग को पता चल गई और आप लोग इसी प्रकार से कीजिएगा। तो आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से मेरी बहनों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा, माताओं को। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।